अस्सलाम अलेकुम रहमतुल्लाही वबरकातु तारीक 1-2-2021 सब्जेक्ट अर्वी आज हम अर्वी में क्या सिखेंगे दर्स नमबर 6 दर्स नमबर 6 पर क्या है अलीफ मद्दा की तिलावत यानि हमें क्या पढ़ना है अलीफ हुरूफ के साथ अलीफ को मिला कर हमें पढ़ते सीखना है जिस तरह यहां अर्वी की बूक में पेज नमबर 16 के उपर दर्स नमबर 6 है यहां पर पहला हुरूफ क्या है बा, अलीफ, जबर, बा यानि आ के साथ अलीफ मिला हुआ है और उपर जबर भी है तो हमें क्या लिखना है बालीब जबर बा लिखना भी है और पढ़ना है तो हमें इसी तरह यहाँ पर लिखेंगे हम इसी तरह बालीब जबर बा तो हमें इसी तरह बालीब जबर बा के बाद क्या है तालीब जबर ता तो हमें इसी तरह ता अलीब जबर जा ता के बाद सा अलीब जबर सा तो हमें इसी तरह लिखना भी है और पढ़ना है सा अलीब जबर सा सा के बाद जीम अलीब जबर जा इसी तरह हमें हुरूफ को लिखना है जीम के बाद हा अलीब जबर हा इसी तरह हा के बाद क्या है खा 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 अलीब जबर खा के बाद दाल अलीब जबर दा दाल के बाद क्या है जाल जाल अलीब जबर जा जा के बाद रा रा अलीब जबर रा इसी तरह हमें अलीब को मिला कर उपर जबर लगा कर हुरुफ को लिखना है रा के बाद जा जालीब जबर जा, इसी तरह जा के बाद सीन, हमें यहाँ पर लिखना है सीन, अलीव जबर सा, सीन के बाद शीन, शीन, अलीव जबर शा, शीन के बाद सोद, तो यहाँ पर हम लिखेंगे सोद, अलीव जबर सा, सोद के बाद दोद है, तो यहाँ पर लिखना है, दोद अलीव जबर दा, दोध के बाद यहाँ पर तो है, दोध के बाद कौंचा हुरूफ आता है, तो, तो को अलीव के साथ मिला कर हमें लिखना है, तो हम यहाँ पर लिखेंगे, तो अलीव जबर ता, इसी तो के बाद हम यहाँ पर हमें सही तरीके से हुरूफ को लिखना है, तो हम यहाँ पर तो अलीब जबर तार और जबर भी तारी के से लाएंगे तो के बाद जो तो हम यहाँ पर लिखेंगे जो अलीब जबर जबर जो के बाद आइन यहाँ पर लिखेंगे आइन अलीब जबर आ आइन के बाद गाइन काइन अलीब जबर गाइन के बाद फार लिखना है फा के साथ अलीव को मिलाना है और जबर लगाना है फा के बाद कौफ है और जबर काफ के बाद काफ है तो यहाँ पर हमें काफ के साथ अलीव को मिलाना है और जबर लगाना है काफ अलीव जबर काफ के बाद लाम लाम, अलीब, जबल, लाम के बाध, सृम हे, मुल, जबल, माई लाम के बाद, नून हे, हम यहां पर लिखेंगे, नून, जबल, नून के बाध, बाई, जबल, वाँ अब के बाद को फता है हाँ दो चर्च महाँ हमें यहाँ पर इसी तरह हाँ अली जबर हाँ हाँ कॉन्सा हुर्फ आएगा हम्जा तो हम्जा अली जबर हाँ हम्जा के बाद या हम्जा के बाद या हमें यहाँ या अली जबर या तो हमने यहां पर बात जबर्बास से लिए और या अलीवाले पड़े हैं उसी के बाद पेश्वाल लेकिन अब हमें अलीव भी लगाना है और जब भी लगाना है हमने वो हुरु हे यहां पर आज हमने बालीव जबर्बास लेकर या अलीव जबर्बास से लेकर या अलीव जबर्बास से लिए और पड़ा हमें अब हमारा होंवग क्या करना है हमें हमारी अर्वी की बूप में पेज़ नमबर 16 के उपर बालिप जबर पासे लेकर या अलिप जबर या तक अच्छे राइटेंग रूफ को पतना है और समझना है हमारा होंवग क्या है हमारा होंवग है अर्वी की बूप में दर्स नम्बर 6 पेज नम्बर 16 उपर बाली जबर बासे लेकर याली जबर याता खुरूफ को लिखना है अच्छे राइटेंग से हमारा होंवग अल्लाह आफीच असलाम अलाइकम वरह्मतुलाह वर्बरकातु